नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के, कुछ महत्वपूर्ण औषधियों को लेकर के जो आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होंगी दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अश्वगंधा की। अश्वगंधा से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यह भारतीयों के लिए एक उपहार है। 10 ग्राम अश्वगंधा का पेस्ट संभोग की शक्ति तुरंत बढ़ाने के लिए लिया जाता है दोस्तों। इससे आपको कुछ ही घंटों में परिणाम दिखना शुरू हो जाएगा। आप अपने नज़दीकी ayurvedic दुकान में अश्वगंधा प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों, जो कि आपके लिए यौनवर्धक होती है। लौकी के बीज, जी हाँ दोस्तों, ये जिंक से भरपूर होते हैं और इससे पुरुषों के शुक्राणुओं में वृद्धि होती है। इसके सेवन से पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन की कमी को भी दूर किया जा सकता है। ये बीज विटामिन से भरपूर होते हैं जो किसी भी मनुष्य की कामुकता को जगा सकते हैं। लहसुन, 200 ग्राम 200 ग्राम लहसुन पीसकर उसमें 60 मिलीलीटर शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को शीशी में रखकर किसी भी अनाज के बोरे में 31 दिन के लिए रख दें। 31 दिनों के बाद इस मिश्रण को रोजाना 40 ग्राम की मात्रा में लें। इससे यौन शक्ति बढ़ती है दोस्तों। खजूर, बादाम, पिस्ता। खजूर बहुत ही गर्म होता है, यह आपकी सेक्स पावर को दुगना कर देता है। खजूर, बादाम, पिस्ता और त्रिफला के बीज को बराबर मात्रा में मिलाकर इस मिश्रण को रोज 100 ग्राम सेवन करें। इससे आपकी सेक्स क्षमता बढ़ जाएगी दोस्तों। भिंडी की जड़, जी हाँ दोस्तों, 5 से 10 भिंडी की जड़ों को पीसकर एक गिलास दूध में मिलाकर लें। ये इतना लाभकारी है कि आपकी यौन शक्ति को कभी भी कम नहीं होने देगा दोस्तों। प्याज और घी, जी हाँ दोस्तों, प्याज और घी। प्याज कामेच्छा जागृत करने और बढ़ाने में विशेष सहायक है दोस्तों। एक प्याज कूट खान कर मक्खन या देसी घी में तलें। इसे एक चम्मच शहद में मिश्रित कर खाली पेट खाएं। यह उपचार शीघ्र पतन, स्वप्न दोष और नपुंसकता में बहुत ही लाभकारी सिद्ध होता है दोस्तों। तो इस प्रकार से देखा आज आपने कि हमारे द्वारा बताई हुई औषधियों से कई लोग लाभान्वित हो चुके हैं दोस्तों। तो आप भी इन नुस्खों को अपनाइए और लाभ के जो कि आप हकदार हैं उनका लाभ उठाइए। अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के, कुछ और महत्वपूर्ण बातों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।